हाई स्मार्ट पीपल और क्या हाल है वोफुली आप सब के पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी एंड आज हम हाजर है आपके लिए वापस से एक नया चैप्टर लेगे जिसका नाम है एंडोक्राइन सिस्टर एंड इसका एक फैंसी नेम भी है जोसे कहते हैं केमिकल अब अच्छी चैप्टर जो है एंडोक्राइन नाम कहीं सनों लग रहा है नो नियूरल कंट्रोल एंड पारिनेशन चैमिकल कंट्रोल एंड पॉक्रिम इस ये दौनरे चैप्टर जो है या आपस में डूसरे से काफी लिंक है राइट वाजम इस चाप्टर को स्टार्ट कर आपको पका नेवर सीस्टम जो नयूर्याँसमिटर बना सकता है तो मालो आपने कोई गरम चीज अगर्म चीज खोई तो एकदम से आपका हात पीछे जाता है आपको पताए कि होता है कि ही आपकी सेल्स चुरें वो लाइक वो डिक्टार नहीं निगल सकते हैं तो इन सच कंडिशन आपको चाहिए कैसा सिस्टम जो कि 24 गंटे क्या करें आपके सेल से इंपल्स आपके ब्रेन तक लेके जाए और उसे बताए कि हाँ भई सारी सेल्स जो है वो प्रॉपरली वाटर का और आयन की बैलेंस को मेंटेन कर पा रही है तो इस सिच्वेशन में वा तो इसे प्रॉसेशन है हमारे पास दूसरा फॉर कॉंस्टेंट सेग्नलिंग तो डिफरेंट ऑर दे बाड़िए अपकी बाड़िए के पास अगर सिच्वेशन पचान है लगाता किकी नेरो ट्रांस्मिटर बहुत जल्दी काम करेंगे है वो शौर्ट ताइम के लिए कर ल है और ये वांट वी सो कूल है ना अब बने मानेंगे तो इस थाइम पर जो तो मारी बोडी के अंदर अधर अधर दोपामीन हॉर्मोंस निगलते हैं ये हॉर्मोंस बैक्षली कॉन है एंडोक्राइन सिस्टम का ही पार्ट है तो एक और एक्सांपल इसे मालो तुमारे सामन का और किस दोख और उतन निगा ऑगने वाला एक्षन बोडी में कॉन लें किया हॉर्मोंस लेह सो ढांप जार इसपटर करियोवाण होंग है ना तो इसी ही काफी इंक बाते हैं करने वाले और इस तरीके से आपका न frase ये श्रूद्सीं टीजिंस सम्क्री काम करेंग लिग सिस्टम जो उसको ट्रांस्मिट करने काम करेगा और यह दोनों मिला कि आपकी बॉड़ी की प्रॉपर कंट्रोल एंड कोडिनेशन परफॉर्म करते हैं तो फिर स्वागत है आपका हमारी इस मुलाखात में और करते हैं हमारे इस चैप्टर को स्टार्ट मुस्ट वैलकॉम तो वही फिर आए देखते हैं क्या होते हैं एंडोक्राइन सिस्टम तो अगर मैं इस चैप्टर के सीक्वेंस की बात करूँ तो यार सबसे पहले हमें जानना है कि जो आपके एंडोक्राइन ग्लेंड से होते क्या हैं राइट पहले उसके बारे में बढ़ेंगे फिर हम बात करेंगे hormones के बारे में works, hormones, hormones, hormones !! coयतों होते हैं किस तरीकर से classification होती है मेकानिजम क्या होता है रूप tamp i क इंठ बात कर दाए हम बारे में जाननी है फिर हम बात करेंगे थाइमस ग्लेंड के बारे में और थाइरोइड ग्लेंड के बारे में उसके बाद फिर हम बूब कर जाएंगे एड्रीनल ग्लेंड पेंक्रियास and test these ovaries this is how the chapter will be completed तो आई फिर स्टार्ट करते हैं and सबसे पहले अगर हम देखें तो कुछ basics जानते हैं इस endocrine system के बारे में तो यह जो endocrine system है इसकी शुरुवात किसने करी है न क्योंकि हर किसी का एक godfather होता है तो ऐसी यहां पर godfather कौन है उनके बारे में समझते हैं तो अगर आपसे कोई पूछ जाए कि बताओ father of embryology क्या होती है इसको छोड़ तो पहले हहां पर समझो father of endocrinology okay endocrinology मतलब आपके study है किस चीज की है आपके endocrine system की तो इसके father किसे कहा जाता है so this is Thomas Edison okay okay Thomas Edison is the father of endocrinology second सवाल आपसे पूर सकते हैं कि बताओ first hormone discover कौन सा हुआ था first hormone discovered that was secret in okay okay secret in आपने पड़ा होगा direction and absorption वाली chapter के अंतर और कौन से वो साइंटेस्ट थे जो ने secret in hormone को discover किया था it was bellis and starling okay bellis and starling जो थे ये दो scientist थे जिन्होंने इस hormone को ढूंड़ा था इसके लाव आपको एक और ध्यान रखनी है कि starling है ये वही scientist है जिन्होंने इस hormone शब्द को दिया है तो सम्बड़ी आस्क्यों बताओ who gave the term hormone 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 ये जो term है ये किस ने दी है term hormone was given by the scientist starling okay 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 इसके लावा एक सवाल और लास्ट बन सकता है कि बताओ सबसे पहला hormone extract कौन सा गिया गया था body के अंदर hormones होते है पहली बार तो दिखा गया कौन सा secretin कि हमारी body में एक hormone है secretin पहला hormone ये था जो body के अंदर दिखा गया था लेकिन पहला वो कौन सा hormone है जिसको मने बहार ही निकाल डाला पूरा का पूरा है ना तो कौन सा hormone first extract किया था इसका जवाब क्या होगा तो first hormone extracted तो वो था insulin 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 right तो insulin insulin was the first hormone you know diabetes के अंदर इसका बड़ा रोल है तो अगर ये ना हो तो diabetes हो जाएगी my bad तो ये जो hormone ही पहली बार body से बहार निकाला गया था तो इट वस you know marketed okay तो अब यहां पर आता है यहमने कुछ basic बाते समझे है जो हमें anyhow याद करने वाली बाते है तो हमें याद करना ही बड़ेगा और इसमें सवाल बन सकता है यहां पर आते हैं यहां ने कुछ बाते लिखी हैं कि यार function क्या होता है hormones का आपकी body के अंदर functions क्या है hormones का आइए इसको समझते हैं तो आपकी body के अंदर जो जितने भी processes चल रहे हैं काफे सारे enzymes involved होते हैं तब जाके यह पूरी reaction complete हो पाती है जैसे अगर मैं बात करूँ glucose तो आपकी cell के अंदर जो glucose है उसको breakdown करने के लिए क्या simple एक step में वो breakdown हो जाते है नहीं it takes multiple steps तो glucose जो है अगर आप इसको तोड़ना चाहते हो water plus co2 plus energy तो यह बहुत ऐसे तो नहीं होने वाला है ना it will be having series of steps काफे सारे enzymes involved होंगे अब उस सारे के सारे steps में जो enzyme involved है उनका regulation करने के लिए हमें hormones की ज़रूद होगी तो पहला सबसे important function समझे चाहे आप बात करो ornithine cycle के बारे में चाहे आप बात करो तो hormones की बहुत basic सी और बहुत मज़िदा definition मने लिखी है आपके लिए hormones generally control production of enzymes by altering the DNA transcription we all know DNA से आपका बनता है RNA RNA से बनता है आपके proteins the process is translation transcription तो यह hormones करते के हैं यह आपकी body में जो DNA है उसमें से transcription करवा के proteins बनवाएंगे enzymes बनवाएंगे और यह उन enzymes का production भी करवा सकते हैं और उनका inhibition भी करवा सकते हैं तो इस सारे के सारे जो functions है यह hormones बहतरी परीके से जानते हैं तो इनको इनका काम करने तो हम अपना काम करते हैं और समझते हैं इनके बारे में कुछ और बाते हैं but hopefully आप समझ चके होगे कि यार cellular pathway में hormones का सबसे important role होता है आगे बढ़ते हैं and next let us talk about next क्या होता है endocrine gland उसके बारे में समझते हैं तो दो तरह की glands यह आप बच्पन से बढ़ते आरे हो बच्पन मतलब 8th, 9th, 10th class से आप बढ़ते आरे हो दो तरह की glands होते हैं endocrine एक होते हैं exocrine endocrine glands वो होते हैं जो अपना secretion directly blood vessels के अंदर दाल देंगे मतलब blood is going to act as a vehicle for them और इसके अलावा जो आपके exocrine glands होते हैं वो अपना secretion जो हैं वो duct के through secrete करते हैं जिसे आपने बढ़ता salivory gland वो क्या एक ऐसी gland है जो कि अपना secretion जो है वो duct के through excrete out करेगी so that's an exocrine gland लेकर हमारी body के अंदर जो हम पढ़ने वाले हैं हमारे इस particular chapter में whether you talk about the hypothalamus, pitotry or pineal gland, thymus, thyroid ये सारे glands क्या हैं ये endocrine nature के होते हैं मतलब कि अपना hormone अपने secretions कहां पर पोर करेंगे ये अपने secretions को आपके blood के अंदर पोर कर देंगे चिक है चलिए तो hopefully आप समझ चुके हैं तो for example if this is a gland I am having ये में पास एक gland है और मैं कहा रहा हूँ कि ये एक endocrine gland है तो endocrine gland है मतलब आप ये बात पहले guess कर लीजेगा कि ये ना ductless gland होने वाल है इसके पास कोई duct नहीं होगी because ये endocrine nature का है तो क्या करेगा ये अपने hormones को directly छिड़केगा किस के अंदर blood vessels के अंदर तो अपने hormones को directly blood vessels के अंदर दाल देगा and this is how the you know these hormones are going to travel sir blood ही क्यों और कुछ क्यों नहीं because blood you know आपको बता है आपकी body में काफी distance तक travel करता है body के हर पाट तक blood जाता है तो ये hormones भी उसी के थुरू आपके body के different parts तक travel हो जाएंगे और इस तरीके से आपके target organ तक पहुच जाएगा so this is how the endocrine glands basically works बाकि एक्जोक्राइंजर उनके पाट ducts होती है तो वो ducts के थुरू consecration करने वाले यह basic सा मतलब है जो I hope आप जानते होंगे आगे आते हैं and this is what you can see सारे के सारे gland sequence में ने लगा दी है तो ये सारे gland से मैं पढ़ने है मैं numbering कर देता हूं उनको पहले हम पढ़ेंगे सबसे बढ़े hypothalamus 2nd pitotary 3rd pineal gland pineal gland is a small gland जो आपका यह दिखनी रहा होगा लेकिन I'll show you ठीक है यहाँ पे जो gland है this is the gland called as pineal gland अच्छा वापस आते हैं and 3 glands तो यह हो गए जो आपके brain के हैं इसके लावा next time पढ़ेंगे आपका thyroid gland और thymus gland तो 4th and 5th thymus gland जो है यह आपका पाया जाता है sternum के left side में और heart के आगे this is your heart and heart के आगे की तरफ ventral side में क्या होगा thymus gland लगा होगा thyroid जो होगा यह आपके next side में होगा इसके लावा pancreas हो गया है which is a myxocrine gland और adrenal gland हम पढ़ेंगे इसके लावा 2 glands और होगे testis or ovaries and this is how the chapter will be completed okay तो यहाँ पर मैं कुछ hormones के बारे में कुछ character 6 लिख रहा हूँ कि hormones क्या होते हैं या फिर आपको बता हर किसी के बास अपनी खुद की खुबसूरती होती है अपनी खुद की खासियत uniqueness होती है तो hormones की क्या uniqueness है let's talk about that okay so let's talk about hormones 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 okay check देखो पहली बात आपको ध्यान अपना है कि hormones जो होते हैं वो biogenic nature के होते हैं क्या मतलब है कि यह biogenic nature के हैं इसका मतलब यह है कि जो आपके hormones होते हैं वो आपकी body आपकी cells खुद ही बनाती है it's not something कि आप इसे diet में include करके body के अंदर लोगे deficiency है तो आप ले सकते हो लेकिन generally आपके body इन्हें खुद बनाती है तो it is produce within the cell इस cell के अंदर बनने वाले है second बात जो आपको ध्यान अखनी है कि जो आपके hormones होते हैं they are intercellular मतलब कि यह एक cell से दूसरे cell तक messages को लेके जाएंगे it's not something कि यह एक cell के अंधर ही messages को transmit कर रहे है तो for example if this is a cell तो ऐसा नहीं होने वाला कि यह hormones है यह एक cell के अंधर ही किसी एक point से दूसरे point तक signals को transmit करेंगे no यह अपने signals transmit करते हैं एक cell से दूसरी cell तक तो they will be acting as a chemical messengers and वो भी कैसे वाले intra या inter so they will be acting as a chemical messengers और मैं पूछूँ वो भी कैसे तो आप कहेंगे they must be intercellular ठीक है दो cells के बीच में तीसरी बार जो आपको धिहान रखने हैं के बारे में कि they are non-nutritive हाना जिसे आपको एक example देता हूं मैं एक बहुत अच्छा example है वो है आपकी growth का growth करवाने के लिए क्या चाहिए हमें हॉर्मोन चाहिए growth hormone अब ना growth words सुनते ही हमें यह लगता है कि यार खाना growth कैसे होगी खाने से होगी तो वो जो hormone है वो कोई nutrition provide नहीं कर रहा आपकी cell को वो क्या कर रहा है वो hormone जो है वो आपकी cell पर जाके काम कर रहा और cell को यह बात बता तो आपका होगी कि तीसरा क्या होता है hormones जो होता है वो non nutritive होते हैं मतलब hormones अपने आप में nutrition provide नहीं करते हैं ठीक है यह से messages को impulses को इन चीजों को carry करने वाले हैं तो कोई इनके थूँ ATP प्रवाइड नहीं की जाती तो no ATP supplied by them okay चौथी बात पर आते है next point आपको जाना कि जो hormones होते हैं सारे के सारे hormones जो होते हैं इनका molecular weight काफी कम होता है तो जिते भी hormones आप अपने बाडी में देखेंगे उन सबका molecular weight कैसा होगा कम होगा तो आप कहेंगे low molecular weight okay next fifth point जिते भी hormones बनते हैं वह आपके बाडी में trace amount में बनते हैं मतलब बहुत कम मातरा में बनेंगे it's not something के मलब भर भर के hormones बनाये जागे है तो it is not something hormones और neurotransmitters जो होते हैं यह कम मातरा में ही बनते हैं और यह आपके बाडी में accumulate नहीं होते यह instantly use हो जाते है तो it's not something के यह hormone को बनाया गया है और इसको जहां पे जिस target पे भेजा गया है वहां पे जाके वह store हो जाएगा यह accumulate होना start हो जाएगा नहीं ठीक है तो it's like we can say कि यह जो है यह क्या होंगे low molecular weight होगा इनका और इसके लावा आप कैसे हो कि they are found in trace amount found का हो जा फिर produce का हो produce is more preferred word इसके लावा 6 आपको बताया कि यह reactions में use हो जाते है यह accumulate नहीं होते so used up in reactions so used up in reactions do not accumulate okay तो यह कुछ basic से point है hormones के बारे में जब-जब hormones की बात होगे तो आपको यह सारे के सारे points अपने mind में याद होने चाहिए तो तिन सवाल आपके सामने में आप लिखे हैं कि बताओ master gland कौन है और master control center कौन है तो I hopefully है यह आप मुझे comment करेंगे क्या जवाब है इसका हलाकि हम आने वाले sessions में इनके बारे में बहतरी न तरीके से जानने वाले हैं कि who is the master gland, who is the super master gland तो सब हम पढ़ेंगे तो फड़ा पर से न दजर मारो इस slide पे और यह सारे के सारे नाम sequence में याद करो फिर हम आगे बढ़ते हैं neurotransmitter fast काम करते हैं fatoxy काम करते हैं और hormones वो slow काम करते हैं इंट्रक्शन आपने देख लिया होगा तो neurotransmitter fast काम करेंगे hormones slow है gradual है लेकिन continuous है ठीक है तो कुछ points में लिखके लाए हूँ पटापाट से नजर मार लो हलाकि वैसे आपको पता होगा hormones are found in both plants and animals है जिसे आपने पड़ा होगा एक चैप्टर है आपका plant growth and development वहाँ पढ़ते हो oxygen hormones cytokinin हो गया तो यह सारे hormones है जो plants में भी पाया जाते हैं और hormones हमारे पास भी है right hormones हमारे पास भी है लेकिन neurotransmitters सिर्फ animals में ही पाया जाएंगे पहला difference दूसरा difference यह जो हर्मोन होते हैं यह बռोंग करते हैं endocrine system से वही neurotransmitters जो होते हैं यह बात च्रफॉवर्ड करते हैं nervous system से यह बात आभाद हम जानते हैं right iczne लेकिन rotational Neurotransmitter सिर्व और सिर्फ प्रोटीन और Amino Acid से ही बनते हैं, और किसी चीज़ से नहीं बनते हैं, ओके? फूर्थ, transmit through the blood, आपको बताया है मैंने अभी कि हॉर्मोन्स कैसे transmit होते हैं, they transmit with the help of bloods, because हम इस चैप्टर में basically किसकी बात कर रहे हैं? एंडोक्राइन ग्लेंड्स की, तो उनके हॉर्मोन्स जोंगे, वो सिक्रीट होंगे, या transport किये जाएंगे blood के through, वहीं जो neurotransmitter है, वो synaptic cleft या axon के through transmit होते हैं, फिफ्थ, act on a distant side, तो यह जहां पर बनते हैं, वहां से दूर जाके action भी कर सकते हैं, जैसे एक बहुत प्यारा example मैं आपको दूँ, तो आपको पताएं कि आपकी brain से एक hormone निकलता है, testosterone, right, सबको पताएं इसके बारे में क्या होता है testosterone, it's a hormone that gives you kick, जो आपको hits देता है, कि testosterone in the case of males, right, इसके लावा वो आपकी, you know, मूचे लेके आएगा, आपको masculine बनाएगा, आपकी growth करवाएगा, sexual growth करवाएगा, puberty लेके आएगा, इस सारे काम किसके हैं testosterone के, बनता कहां पर है, testis में बनता है, लेकिन testis को बताना पढ़ेगा कि नि, बताना तो पढ़ेगा न, कि इतना लंबा distance से travel कर रहे है, तो hormones जो है, यह long distance travel कर सकता है, लेकिन आपको बता है, कि जो आपके neurotransmitter है, इनके traveling होती है, इनके receptors पास-पास में होते हैं, और इनके receptors बहुत दूर हो सकते हैं, तो this is another difference, six difference जो हो सकता है, वो यह है, take few minutes or few days to respond, तो यह slow होते है, gradual है, continuous है, लेक का reaction आपको देखने को मिल जाएगा, और last difference जो है, वो यह है, कि diverse functions in controlling the growth, development and reproduction और इनका से वह एक है function है, कि यह signals को transmit करेगे, done है, तो समझ गए, इन दौरों में difference क्या होता है, done है, अगे देखते है, next अगर हम बात करें, वो है आपके पास, अब हम start कर रहे है, classification of hormones, तो hormones को आ classify कर सकते हैं, या glands को आप कैसे classify कर सकते हैं, अब उसकी बात करते हैं, चिक है, तो पहला classification हम यहापर start कर रहे है, and that first classification is on the basis of germ layer, तो यह है classification of glands या hormones, चिक है, तो classify classify कर रहे है, पहला जो basis में में पास, वो है आपका origin of gland, कि जो gland हम पढ़ने वाले हैं, जो sequence में हमने glands देखिए हैं, वो glands कहां से origin हो रही है, एक्टोडम की कौन सी layer से वो बन रही है, is it driving from ectodum, mesodum और endodum, तो let's talk about this, तो तो तेन different classes में हैं बना दे रहा हूं, categories में डिवाइड कर रहा हूं, पहली या तो सकता है कि वो ectodum से बने, हाना कुछ ऐसे glands हैं जो ectodum से drive होए हैं, कुछ ऐसे हैं जो mesoderm से drive होए हैं, और कुछ ऐसे हैं जो endoderm से drive होए हैं, पहले, इनका sequence फरावर से पढ़ते हैं, कौन-कौन सी glands हैं, तो ectodum में वो वाली glands आएंगी, जो कि आपको पता है कि आपका nervous system जो है, वो ectoderm से drive होए है, एकसेट एक दो तीन पार्ट, लेकिन पूरा का पूरा nervous system किससे drive होए है, आपके ectoderm से, तो यहापे आपके वो वाली glands आजाएंगे, जो आपके brain में involved हैं, जैसे कि pineal gland, जैसे कि pituitary gland, तीक है, hypothalamus हो गया, यह सारे glands कौन से हैं, यह आपके ectoderm के origin से होते हैं, mesoderm, इसमें आपके आजाएंगे reproductive organs, तो reproductive organ में जो आपके glands पाये जाते हैं, वो सब क्या है, वो यहाँ से origin है, originate होए है, लेकिन हम बात कर रहे हैं कि इसकी endocrine गी, तो इसमें आप समाइनल वैसिकल या prostate gland, इन exocrine in nature, हम यहाँ पर endocrine की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर कौन आएंगे, testis, ovary, pancreas, यह सारे glands कैसे हैं, यह आपके mesodermal in origin है, in fact, यह जो pancreas है, यह तो myxocrine होगा, इसको यहाँ मत लिखो, ठीक है, तो यह दो कैसे glands हैं, mesodermal in origin होते हैं, और इसके लाबाद जो भी बच पृanno जो निवे खकर वो सारे कासे होंगे, आपके, endodermal origin के होंगे, फिर चाहिं आप बात करो, थाइयरोड ग्लेंड के बात करो, थाइमज ग्लेंड के बात करो, बात करो, पनक्रियस, इसके लाबा ज़ाइब का बच जाएगा, कांसा बच गया, मौशली हो गए आपके सारे के सारे ना तो यह वाले ग्लेंट जाएंगे लेकिन अभी भी एक ग्लेंट बज गया कौन से वाला इड्रेनल ग्लेंट नो एड्रेनल ग्लेंट अपर अपकी कट्नी के उपर उता है यह ना दो पाट में डिवाइड एक अंदर वाला पाट जो से आप कहते हो medullary reason it is adrenal medulla and this is cortex part actually में cortex part मेडूला वाला part यह आपके acrodom से drive होता है और cortex वाला part mesoderm से drive होता है तो यहां मैं लिखूंगा adrenal medulla वाला जो part होगा इस gland का वो इससे drive होगा और जो adrenal cortex वाला जो part होगा वो mesoderm से drive होने वाला है यह बात भी आपको इहां पर ध्यान रखनी है तो फटाफ़र से नजर मारो कौन से gland वो है वो कौन सी germ layer से drive है यह बात आपको ध्यान रखनी है अच्छा एक note point लिखते होगे चलता है and that note point is कि हमारे पास क्या होते है अच्छा पहली बात आप यह समझ चुके है कि जो आपका adrenal gland है adrenal gland कैसा है ectoderm, mesoderm या फिर endoderm तो आप कहेंगे कि it is ecto mesodermal in origin because वो दोनों ही जगह से drive हो रहा है right so it is ecto mesodermal होता है यह इसके लाब दूसरा note point आप यह पर add कर सकते हो that is कि आपके body में कुछ you know myxocrine glands भी होते है right myxocrine glands यह वो glands है जो कि ectodermal भी हो सकते है और endodermal भी होते हैं जैसे pancreas pancreas का majority of parts होता है exocrine होता है और एक छोटा सा 1% part कैसा होता है endocrine होता है pancreas के आपका pancreas इसना pancreas जो है यह आपका myxocrine gland हो जाएगा same testis testis जो होती है आपको पता है कि यह hormones भी release करती है और इसके कुछ other primary functions भी है तो इसको इसी में include कर सकते हो ओवरीज हो गई तो इनका काम सिरफ इतना नहीं है कि यह hormones बनाए इसके लाबा इनके पास कुछ और काम भी है that is why we are including them into this category okay please remember this as a note point बाकी आगे बढ़ते है let's talk about few more things तो आपने पहला classification पढ़ लिया कि जो आपके glands है वो कौन सी germ layer से बने हो है done चलिए तो एक सवाल आपके सामने है salt कीजिए इसको I think brightness रही जाद है गया hopefully visible है आपको चलिए बताए क्या जवाब होगा इसका देखे तो भाई जो भी सवाल मैं आपसे पोच्छूँगा एक बार उस part को pause करेगा and then think about the answer और फिर हम साथ में discuss करते है तो यह कह रहा है कि the main endocrinal gland main endocrine glands के आपको नाम बताने है सबसे बहले कौन सा है आपको बताए कि seri bellum के पास कौन सा होता है pineal gland और आखों के पास कौन सा होगा यह होगा pituitary gland तो यह हो गया pituitary और यह हो गया pineal gland ठीक है इसके लाबा next आप से पूछ रहे है तो आपके गर्दन के पास कौन सा होता है you are having the thyroid gland इसके लाबा thyroid के अंदर ही पाहे जाते है पराथाइरोइड यह पराओं को आपको आपको आगे parathyroid तो यह पर आपने parathyroid को भी इंक्लूड कर जकते हो parathyroid ठीक है अच्छ आगे आजो next यह कौन सा है तो आपको पता है किड्नी के उबर कौन सा होता है adrenal यह पर यह हो जाएगा ठीक है यह कौन सा है यह थाइमस हो गया हर्ट जो होता है यह भी एक तरह का ग्लेंड है बकॉस यह कुछ हॉर्मोन सिक्रीट करता है मगर मेजर काम आपको पता है हर्ट का इसकलावा स्टमक भी है इनके पास ना diffuse endocrine system होता है जो आपको मने लास्ट चैप्टर में पढ़ाया हुआ है डाइशन एंड अब्सॉप्शन में तो इनके पास क्या होता है ऐसे कुछ सेल्स होते हैं जो कि हॉर्मोन सिक्रीट करते रहते हैं और यह जो सेल्स हैं पूरी बॉडी में फैले होई है इसे कहता है diffused endocrine system इसके लाबा किड्नी भी अपने कुछ होर्मोन निकालती है ठीक है किड्नी के पास भी क्या होता है अपने कुछ होर्मोन निकाले जाते हैं जैसे रनिन वगरा हो गया हर्ट जो है वो आपका ANF है ना वो हॉर्मोन निकालता है स्टमक जो आप गेस्ट्रिन निकाल सकता है इसके बड़ाब है ये जो निशे आप देख पारें इस बड़े इस लिवर और ये पनक्रियास फ्यापनक्रियास भी भी अमें पढ़ने मरें इस लिवस में इसकिलाब आजी हो जाएंगी ओवरी, and this is testis, if that's a female, sorry male, और यह आपका हो जाएगा लेवर, I think. तो, this is what we have solved here, hopefully आपने भी solved किया होगा, आगे आते हैं, and let's talk about the classification of hormones, हमने एक classification पढ़ ली, कि आप hormones को divide कर सकते हो, on the basis of, कि वो उनका origin कैसे हुआ है, अब हम क्या करते हैं, अब हम डिवाइड करते हैं, आपके hormones का on the basis, कि भई, वो जो hormones है, यह hormones बने किस चीज से हैं, तो इनका constituent क्या है, यह nature क्या है, तो यह protein से बने है, amino acid से बने है, हना iodine से बने है, या फिर यह बने है, steroids से, let's talk about this, तो चार चीजे हैं, ऐसे चार compound है, जिससे आप, लब चार ingredients है, जिससे आप hormones बना सकते हो, वो चार ingredients क्या है, या तो कोई hormones जो है, वो amino acid से बना हो सकता है, example से भी ह hormone जो है, वो protein से बना हो सकता है, या polypeptide, ठीक है, amino acid से बने हो है, hormones को आप क्या नाम देते हो, आपने कहते हो, biogenic amines, ठीक है, यह call them, biogenic amines, ठीक है, तो इस बात को रहाना है, fine, इसके अलावा, next, अगर मैं आप से बात करूँ, तो hormones और किस चीज़ से बने हो सकते हैं, तो hormones hormones जो है, वो iodine से मने हो सकते है, उन्हें कहते है, iodothyronine, iodine, iodine, thironine, hormones, इसके लावा steroids हो सकते हैं, इसके लावा hormones यह हो, steroids के हो सकते हैं, तो यह बात आपको धेहन रखने हैं, done, आगे देखते है, इसके लावा, आप examples पढ़ेंगे है, यहाँ पर, examples किया होंगे, अच्छा classification ह कर रहे हैं तो basis हमारे पास है यहां पर nature of hormone कि वो किस चीज से बना हुआ है या composition आप कह सकते हो composition आईए करता है डिसकस तो आपके जो बायोजानिक अमाइंस है इसमें कौन-कौन से hormones आजेंगे तो examples आप यहां पर mention कर लिजिएगा जैसे पहला example है आपका epinephrine या adrenaline भी कह सकते हैं इसको ना तो पहला example है adrenaline और noradrenaline है ना तो यह जो आपके hormones ही कैसे है आपके biogenic amino acid ना मतलब यह amino acid के derivatives होते हैं और कौनसा amino acid यह भी आपको ध्यान रखना है यहां पर that too कौनसा amino acid tyrosine तो tyrosine amino acid derivative है यह fine इसके लब दूसरा example ध्यान रखना है यहां पर melatonin melatonin जो है यह आपका अगेन एक hormone है जो किसका बना होता है amino acid का कौनसा amino acid का tryptophan amino acid derivative ठीक है अच्छा दूसरी पर आता है peptide hormones peptide hormones मतलब किससे बने होंगे protein से बने होंगे you know what is peptide bond जो 2 amino acid को जोड़ने में काम करती है न और 2 amino acid जब जुड़ते हैं तो वो लास्ट में अगर बहुत साल जुड़ जाएंगे chain बन जाएगे तो भी call it as a proteins तो यह तीन तरह की से हो सकते हैं हैना वो तीन categories क्या होंगी it can be either short polypeptide short polypeptide हो सकते हैं इसके लावा यह लॉंग polypeptide हो सकते हैं इसके लावा यह protein भी हो सकते हैं तो यह examples discuss करता है इनकी क्या क्या examples इसमें आएंगे सबसे पहले जो short polypeptide है मतलब चोटे से थाना कि मालो एक दो या तीन amino acids जो उनको पास लिया है आपने उनको peptide bonds से जोड़ दिया so that is what we call us a short polypeptide तो वो जो है उसमें examples आपके आ जाएंगे जैसे की ADH oxytocin यह जो है यह examples short polypeptide hormones के okay अच्छा दूसरा long polypeptide में आपके examples आजाएंगे जैसे की insulin insulin एक long polypeptide example है hormone का example है इसके रावा glukagone ठीक है relaxin यह hormones खापे आजाएंगे इसके अंतर आजाएंगे और proteins वाले में important आपको ध्यान रखना है इसमें आपके examples आजाएंगे TSH FSH LH यह hormones जो ही कैसे हैं यह protein से बने हुए हैं इसके लबाब कुछ और examples पिया हैं जैसे HCG human chorionic gonadotropin यह पढ़ोगे reproductive वाले यह हॉर्मोन होते हैं जो प्लेसेंटा रिलीस करता है इसके अलावा HCM human chorionic mammo यह H-C-S that is human chorionic somatomamotropin स्पलिंग दान से देखना somatomamotropin तो somatomamotropin यह भी आपका प्लेसेंटा रिलीस करेगा इसके लबाब आपके हो जाएंगे यह भी आपके प्रोटीन डेरेवेटेव होते हैं ओके नेक्स बात करते हैं कि आएोडीन से कौन सा हर्मोन बना हुआ होगा तो बहुत simple example है यहाँ पर that is यहाँ पर आपका example सालेगा T3 या T4 which we call ऐसा thyroid hormones और क्या आप guess कर सकते हैं कि thyroid hormone कौन सी gland बनाएगी simple thyroid gland ठीक है तो thyroid gland जो hormones बनाते हैं वो कैसे होते हैं iodine थाइरोनिन होते हैं मतलब यह iodine की derivatives है तो इन में 65% जो है आपको iodine मिलेगा और यह भी amino acid से ही बने होते हैं तो आप इस category को ना इसमें भी include कर सकते हो तो यह भी amino acid से ही derived है बस इसमें 60% क्या है 65% इसमें iodine मिल जाएगा आपको तो यह भी कैसे amino acid से बने हैं कौन से amino acid same tyrosine amino acid derivatives है tyrosine amino acid acid derivative ठीक है और लास्स आता है आपके steroids steroids में examples के आजाएंगे तो यहापे आपके examples आजेंगे जैसे कि progesterone estrogen ठीक है progesterone estrogen हो गया और आप इसमें इंक्लूट कर सकते हो progesterone हो गया, estrogen हो गया तो gnrH आप इसमें भी डाल दीने आपे इसे अटाओ तो यह जो hormones है आपके progesterone estrogen यह सारे किसमें आजेंगे they will be classified in the steroids इसको आप स्टेरोइड में classification कर सकते हो अच्छा तो अब यहाँ पर क्या क्या सवाल बन सकते है पहला सवाल यह बन सकता है कि बताओ tyrosine derivative hormones कौन-कौन से हैं दो यह पढ़ लिए adrenaline और noradrenaline और हमने कौन सा पढ़ लिया? हमने पढ़ लिया thyroid वाला ठीक है? T3, T4 यह हो गए tyrosine derivative दूसरा पूर सकता है बढ़ाओ steroids जो होते हैं यह steroids वाले जितने भी hormones हैं यह hormones किस चीज से बने होते हैं? तो कोगे steroids से बने हैं लेकिन steroids किस से बना हुआ है? तो याद इतना कि steroid का precursor कौन होता है? तो steroids का precursor होता है cholesterol cholesterol is the precursor ठीक है? तो cholesterol precursor होता है कि steroids का तो उनसे बने होता है यह सारे-सारे hormones तो एक बार इस पर दज़र माढ़ लेज़े and then we will move forward पर्यस्टरों एस्टरों पर्यस्टरों एस्टरों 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 झाल दन है भई हो गया एक इसमें काथ एक्जम्पल्स और एट कर लो इस टेस्टोस्टेरों इस्टरडायोल इस्टरडायोल जो नहीं प्लसेंटा बनाता है और अगर यह ना बने ना तो इसके वाइस से प्रेगनंसी जो है वो अबर्शन में भी कनवर्ट हो सकते हैं तो इस वरी इंपोर्टेंट इसके लबाँ एड्रीनल कोर्टेक्स के जितने भी हॉर्मोंस है ना फिल चाहे आप बात करो ACTH हो गया गुलुको कोटिकोईड मिंट्रेलो कोटिकोईड यह सारे हॉर्मोंस जो हम पढ़ेंगे अभी आगे वो सारे हॉर्मोंस भी यही बनाएगा सब्सक्राज मिलते हैं और प्रमॉंस नेच्प्राइगा व्हों कि यह दो होंगे यह वह भी लिपिड्ट रिवेट्व गया है या लिपड़ इस तो तो तीसरी ख लास्विकेशन जो हम पढ़ने जा रहे है उसका basis आप क्या रखेंगे तो आप कहेंगे इसका basis है कि भाई solubility है कि निया उनकी तो whether they are lipid soluble और water soluble अच्छा एक सजेशन दू आपके लिए सब्सक्राइशन यह है कि इस चार्ट को आपको बहुत है जाएगी मतलब होता ना कि फोटोजनिक memory होती है कि आपने उसको चाप लिया अपने माइंड में तो as it is इसको धिहान से देखो दो मिन तक इस टागराम को मतलब इस फ्लो चार्ट को और as it is इसको अपने माइंड में एब्सॉर्प कर लो ठीक है बहुत help मिलेगी देखना भी आगे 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 देखो water soluble हो सकते है य आपको next slide पर समझाओंगा पहले काम करते हैं पहले mechanism समझते हैं hormones का कि hormones काम कैसे करते हैं फिर हम लास्ट इसको पढ़ लेंगे टिक है कि water soluble है फिर lipid soluble है तो काम करते हैं हम ना mechanism समझते हैं हना यह एक और classification है आपके hormones की सर कितनी classification है तो we can classify them है ना हमाँ पास hormones तो सेम है बस आप उन्हें अलग-अलग function की basis पर डिवाइड कर रहे हैं तो दो तरह की hormones को आप वापस classify कर सकते हो इस बार आप basis क्या रखोगे कि भाई उनका target site कहां पर है कुछ hormones ऐसे हो सकते हैं जो कि यार अपने बगल वाले cells पर ही काम करते हैं कुछ hormone ऐसे हो सकते हैं जो यार ब्रेन से निकल के testis तक travel कर रहे हैं जैसे testosterone राइट स्वरी एफसेच लेच यह hormones रहे ही बहुत लंबा distance travel करते हैं तो जो hormones बहुत लंबा distance travel करेंगे we call them circulating hormone जो कि एक पार्ट से डिलीज हो रहे हैं ब्लड के थूँ वो दूसरे वाले पार्ट तक travel कर रहे हैं जो उनसे काफी दूर है जो हर्मोन अपने पास वाले सेल्स पर ही काम करना स्टार्ट कर दें जैसे यहां से निकले तो यहां पर काम कर दिया यहां से निकले यहां से निकले यहां पर काम कर दिया तो ऐसे वाले जो आपके hormones होते हैं यहां लोकल होर्मोन्स, simple, क्या मुश्किल है इसमें है न एक और तरह किसा हमने classification कर लिया, तो हमने किस किस तरीके से classify किया है, पहला कि उनका origin कैसा हुआ है, दूसरा classification was based on कि भाई उनका nature क्या है, composition क्या है, वो किस छीज से बने है, तीसरा classification है, solubility, वो जो भी हम पढ़ने वाले है, चौता classification, उनका target कहां पर है, दूर है या पास है, circulating या फिर local hormones, अब हम पढ़ते हैं, mechanism of hormones, कि hormones काम कैसे करते हैं, तो इसके लिए मैं आपको एक example देता हूँ, जैसे glucose का example देते हैं, इंसुलिन का, तो एक example के थुरू मैं आपको समझा दे रहा हूँ, कि how does it work, फिर हम दो तरीके से पढ़ेंगे, इसको है ना, पहले हैं पर समझो, क्या हुआ, कि मानलो आपकी body के अंदर na, body के अंदर glucose की मात्रा जादा हो गई है, तो मानलो ये आपकी blood vessels हैं, और इस blood vessel में क्या हुआ, glucose की मात्रा जादा है, it is glucose, अब जब इसमें glucose की मात्रा जादा हो गई है, तो क्या करेगी body, body insulin निकालेगी, प्कास insulin क्या करता है, cellular uptake of glucose increase कर देता है, तब के blood में जो glucose का level जादा हो गया है, वो glucose कौन यूज कर लेगा, और इस तरीके से आपके blood में glucose का level कम हो जाएगा या नॉर्मल हो जाएगा, ठीक है, this is how it functions, तो इस glucose को uptake कौन कर देगा, insulin uptake करवा देगा, तो मालो हमारे पास क्या एक cell है, यह हमारे पास एक cell है, ठीक है, इस cell में क्या लगे होंगे, कुछ इंसुलिन को signal भेजा कि इंसुलिन निकलवा दो, अब इंसुलिन निकला, इंसुलिन निकला उसने जाच परताल की, कि भाई सच में क्या glucose के लेवल बढ़ गया है, तो इसको पतलागा कि हाँ भढ़ गया है सच में, तो इंसुलिन जाके अटैच हो जाएगा, cells के उपर, तो इंसुलिन एक हॉर्मोन है, cell के पास इसके receptors है, तो receptor ने इस इंसुलिन को accept कर लिया, इससे क्या होगा, जैसी ये इंसुलिन जाओग, अपने receptor के साथ bind करेगा तो cell के उपर जो मौजूद थे, क्या, cell के उपर जो gated channel मौजूद थे, वो gated channel खुल जाएंगे, और जैसी वो gated channel खुले, तो cells ने इस glucose को इस्तिमाल करना start कर दिया, तो cells के करेगी, cell इस glucose को इस्तिमाल करना start कर देगी, और इस तरीके से cellular uptake of glucose increase होगा, और blood में glucose की मातरा कम हो जाएगी, अब ना हो, इसमें मुद्दा क्या था समझाने का, समझाने क पाएगा या उसी पार्ट में functioning करेगा जिसके पास उसके receptors हो, जैसे, मिसाल के दौर पे, आपके brain से निकले FSH और LH, ये कहां काम करेंगे, आपको पता है FSH, LH के receptors जो आपके testis के पास होते हैं, ठीक है, क्या आपको सच में लगता है कि जो hormones FSH, LH आपके brain से निकले हैं, और blood में दाल दिया, अब blood से क्या वो सिर्फ testis तक पहुचेंगे, नहीं, वो hormones आपके body के हर पार्ट तक पहुच रहे हैं, तो FSH, LH यहां भी पहुचा है, kidney में भी पहुचा है, आपके intestine में भी पहुचा है, हर जगा पहुचा है, तो क्या मेरा हाथ, मेरे हाथ की cells भी, you know spums की production करना start कर देगी, नहीं, क्यों नहीं करेगी, क्योंकि इसके receptors सिर्फ खहां पे होंगे, तो FSH और LH के receptors सिर्फ पाई जाएंगे, testis में तो सिर्फ वहीं काम करेगा, ठीक है, तो hormones सिर्फ वहीं काम करते हैं, जहां उनके receptors होते हैं, यह बात आपको अपने जहन में उता किया जाएगा, तो यह basic सी बात समझ में आ गई, बहुत easy बात है, hopefully आपको समझ में आ गई होगी, अब मैं आपको जो आगे पराने वाल हूँ, अब आपके लिए वो easy हो जाएगा, ठीक है, तो अब इसी basis पे हम दो तरीके से hormones को divide करेंगे, कुछ hormones जो fast acting होते हैं, rapidly acting होते है कुछ hormones जो कि slow acting होते हैं, चीक है, let's talk about this, तो आप होगे पहले fast acting hormones क्या होते हैं, तो fast acting hormones जो होते हैं इसमें आपके examples आते हैं, biogenic amines और peptide hormones ठीक है, यह examples हम याद कर लेंगे पहले, समझते हैं कि यह fast action होता कैसे है, तो जो भी hormones इस वाली category में आएंगे न, fast acting वाली में, पहली बाद तो इनके receptors जो होँगे न, receptors are present on cell surface, इनके receptors हैं वो कहाँ पाए जाएंगे, cell surface के उपर पाए जाएंगे, समझो अब क्या हुआ, और इसमें इनकी working कैसे होने वाली है, तो यह वाली hormones कैसे काम करेंगे, with the help of secondary messengers, secondary messengers, समझते हैं क्या कहा रहा हूँ मैं आप से, ठीक है, यह कौन सी भाशा मैं बोल गया, हाना, secondary messengers के examples भी हैं, कुछ मैं examples भी वाली लिखे लेता हूँ, फिर एक साथ समझेंगे इसको, examples होगा, C AMP, ठीक है, G AMP, इसके अलावा, IP3, IODO, triphosphate, inocetol, sorry, not IODO, इस inocetol triphosphate, चिक है, इसके लावाई को example भी है, पले सकते हो, IP3 होगा, C AMP, G AMP, G A G होगा, यह, ठीक है, यह example से भी आप लिखे लो, फिर लावाई को, ठीक है, हाँ, यहाँ दिखते हैं, अब क्या होगा, कि मान लो आपके पास कोई एक hormone है, यह hormone आया, इसको इस जगा पे bind करना है, यह hormone था, यह आया, यह cell के पास आके इसके receptor के उपर bind कर गया, और जैसी यह इसके उपर आके bind किया, तो क्या बन गया, यह बन गया, HR complex, अब मुझे एक बात बताओ, कि fast acting hormone के receptors कहा होते हैं, cell membrane पर होते हैं, तो इसका receptor cell membrane पर है, हormon आके bind किया, bind करने के बाद क्या होगा, जैसी इसके इसके अंदर कुछ enzymes होगे, जैसे मान लो एक enzyme था, adenyl cyclase, यह inactive form में था, यह convert हो गया, adenyl cyclase में, जो कि active form है, कब convert हुआ, जब इसके receptor पर bind किया, hormones, तो पहला conversion हुआ, फिर इसके convert होने की वज़े से, जो cell के अंदर ATP था, वो ATP convert हो गया, CAMP के अंदर, जैसी CAMP बना, वैसी एक और enzyme, protein kinase, वो inactive था, वो activate हो गया, ठीक है, अब जैसी protein kinase active हुआ, उसने, एक और enzyme, जैसे glycophosphate, phosphorylase को convert कर दिया, active glycophosphorylase में, और फिर यह जो है, यह finally जैसी बनेगा, वैसे ही, यह glycogen को glucose में convert कर देगा, और glucose आपको energy देगा, तो it's like what is happening here, यहाँ पर क्या हो रहा है, जिस आपने वो game देखा है, जिसमें क्या होता है, कि एक परसन के पास कोई एक बॉल है या फर कोई एक लेटर है, वो दूसरे को पास करेगा, दूसरा वाला जो है, वो तीसरे को पास करेगा, तीसरा वाला चोफे को पास करेगा, तो it's like, ऐसे कुछ game हो रहा है, कि जैसी impulse हो इस इस यह कम आया, इमपल्स एक से दूसरे पर गया, दूसरे से 3rd पर, एइसए इम्पल ड्रेवल कर रहा है तो इन्हें आप को से किंड़िर मैसिंडर मेसेंजर जो इस तरीके से सिग्नल का ट्रांशुट में एक्शन को इसके लिए जिसके लिए ये ये हॉर्मोन आया था जिसका आपको करवाने के लिए वो काम आपको होता हुआ दिख रहा है लेकिन कैसे secondary messengers की मदद से ठीक है और ये क्यों हो रहा है विकॉस इसके हॉर्मोन के जो receptors है वो कहां पर है आपके surface के ऊपर present है तो दो category of hormone जो है वो इस तरीके से function करते हैं कौन-कौन से बायोजनिक जिसमें कौन-कौन से examples थे याद करो रिवाइंड करो फटावट से इसमें आते हैं आपके adrenaline, noradrenaline ठीक है T3, T4 ये नहीं आएंगे adrenaline, noradrenaline और इसके अलावा peptide hormone जितने भी होंगे वो सारे किया है वो इस तरीके से काम करते है ठीक है तो secondary mess messengers का इस्तेमाल होगा इन hormones के functioning के लिए second in के receptors कहां पाय जाएंगे cell surface के ऊपर पाय जाएंगे और ये fast acting होता है rapidly acting होता है फटावट से काम करते है दन है चलिए तो कुछ examples और लिख दें मैंने हापे जैसे कि आपके जो camp का इस्तमाल करेंगे वो ये वाले hormones हैं ठीक है ये hormones जोई हैं camp को use करेंगे as a secondary messengers और कुछ है जैसे कि जो calcium का इस्तमाल करेंगे as a secondary messenger उनके examples मैंने आपे mention कर दिया है तो ये होगा आपके fast acting hormones कैसे काम करते हैं और आपको यहां पर सिखा दिया है अब बात करते है slow acting hormones कैसे काम करते हैं right let's talk about slow acting hormones कैसे काम करेंगे तो इसमें क्या होने वाल है इसमें you will see कि बहुत simple है कि एक hormone आया लेकिन इस बार कुछ नया होगा वो नया क्या होगा वो यह है कि इनके जो receptors पाय जाएंगे इसे examples क्या होंगे examples में आप कहा जाएंगे steroid hormones thyroid hormones T3 T4 वो इसमें आ जाएंगे इन में working कैसे होती है तो working होती है simply chromatin fibers पर action होके या फिर DNA से RNA बनवाके mRNA बनवाके जिससे आप कहते हो translation sorry transcription तो इन चीडों के through इसके functioning होने वाली है यह ऐसे काम करेंगे और इसके अलाबा किस तो इनके receptors पाय जाएंगे तो इनके receptors जो है न वो पाय जाएंगे inside cytoplasm cytoplasm के अंदर इनके receptors पाय जाएंगे अब example समझेंगे इसे इस्टोजन ठीक है क्या था एक steroid hormone था testosterone हो गया इस्टोजन हो गया यह hormone आया यह जो है इसके receptors कहाँ पे हैं cell के अंदर पाय जाएंगे तो यह directly आपके membrane को cross कर जाएगा ठीक है यह directly membrane को cross कर जाएगा अब cross करने से क्या होगा जैसे इसने membrane को cross किया तो इसके receptor के पास bind होगा क्या बन जाएगा HR complex यह जैसी complex बना तो signal जाएगा nucleus के अंदर nucleus में DNA जो है वो mRNA बना देगा और mRNA से फिर क्या होगा translation होगे proteins बन जाएगे और यह proteins जो है यह फिर physiological effect शो कर देगे जिस काम के लिए यह hormone आया था वो वाला काम यहां से शो हो जाएगा तो difference किया है इसका पहली बात यह slow काम करेगा दूसरी बात इसके receptors cell के अंदर पाए जा रहे हैं तीसरा यह conversion translation या transcription के through काम कर पा रहे हैं आई बात समझ में तो इस तरीके से काम करेगा और this is called as slow acting hormones इसमें secondary messengers की ज़रूरत नहीं है तो no secondary messengers आई बात समझ में this is what we call as slow acting and fast acting hormones यहापे हमने यह वाला पार्ट भी complete कर लिया है अब मैं आपको लास्ट शीच पढ़ा दू कि आपको जो मैं बता रहा था ना यह वाला पार्ट मैं पराऊंगा बाद में अब देखो बहुत अब मुझे बताओ की receptors के पास होते हैं सेल के पास होते हैं सेल में कहां हो सकते हैं यह तो membrane यह सेल के अंदर हो सकते हैं अब एक बात बताओ कि यह वाले जो hormones होंगे यह lipid lipid bilayer की होती है मतलब fat की बनी है और यह hormones में कैसे है lipid से बने है मतलब fat से बने है और fat fat की तो महबबत है आपस में तो यह hormones वाई easily बिना किसी अर्चन के directly पास कर लेंगे membrane को यह plasma membrane को easily pass कर पाएंगे तो इनके receptors कहा होने चाहिए membrane या अंदर तो इनके receptors अंदर होने चाहिए cell के अंदर होने चाहिए तो इनके receptors कहा होते है inside cytoplasm और वहीं जो water soluble hormones हैं, ऐसे hormone जो पानी में soluble हैं, तो वो membrane को पास तो नहीं कर पाएंगे, phospholipid bilayer को membrane को पास नहीं कर पाएंगे, तो इनके receptors खाऊने चाहिए, membrane की ऊपर होने चाहिए, क्यों सर, क्योंकि तो यह मालों membrane है, phospholipid, यह है plasma membrane, यहाँ पर आगे कोई water soluble hormone, अब यहाँ से अंदर कोशिश करेगा, cross करने की link, cross नहीं कर पाएंगा, क्योंकि यह fat है, और fat पानी को नफरत करता है, तो इसे entry नहीं लें देगा, इसलिए यहाँ पर चाहिए कुछ special receptors, जिसे receptor के through क्या हो सके, impulses को अंदर transmit किया जा सके, तो इनके receptors खाऊंगे, इनके receptors पाए जाएंगे, inside या on cell surface, अब examples देख लो, examples में, आप कैसे याद होगे, starting के जो दो category थी, right, starting के, जो दो category थी ना आपकी, पहली, आपके amino, acid derivatives जो थे, या जिसे आप बायोजनिक कहते थे, biogenic amine hormones, ये वाले hormones कैसे होंगे, ये होंगे आपके, water soluble, दूसरा, जो आपके peptide hormones थे, peptide या protein hormones, ये भी water soluble होते हैं, ठेक है, दूसरी तरफ यहाँ पर देखो, lipid soluble कौन से होते हैं, lipid soluble में एक्जम्पल सा देंगे आपके, जैसे की, thyroid hormones, और steroid hormones, ये examples है किसके, these are the examples of lipid soluble, तो यहाँ हमने ये वाला introduction वाला पार्ट कम्प्रीट कर लिया है, hopefully आपको समझ में आगया होगा, है ना, शुरुवात से बार फटा-फट से एक और layer चुडाते हुए, revise मारते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ा हमारी आज की इस मुलाकात में, तो देखते हो चलो भई, सबसे पहले, हमने start करा किसके जाथ, functions of hormones की hormones होते क्या है, कुछ basic data हमने जाना, जो आपको याद कर लेना है, इसके लावा हमने बात करी कि exocrine और endocrine glands क्या होती है, उनके functions को जाना, फिर हमने बात करी कि hormones क्या होते हैं, उनकी properties या uniqueness क्या है, तो hormones ब हमने दोना में difference समाझ लिया, difference के बाद main चीचे हैं से start करी हमने कि classification कैसे होती है, hormones की, पहला, hormones को आप divide कर सकते हो on the basis of origin कैसा है, कौन सी germ layer से वो बने हुए है, second आप उने classify कर सकते हो on the basis of, on the basis of, कि उनका composition क्या है कि वो amino acid से बने है, किस चीज से बने है, तीसरा, solubility कैसी है, है ना, lipid soluble है, यहापर, fat soluble है, water soluble है, ठीक है, चौथा, कितनी दूर travel कर सकते हैं, फिरम ने समझा कि mechanism क्या होता है, hormones का, and this is how we complete this lecture also, लेकिन सवाल, सवाल और सवाल बच गए है, तो session खतम करने से पहले कुछ सवाल लगाते हैं, है ना, so it is the time for a quiz, फटा फट से जो आपने को complete करना है, लेकिन से बले क्या करना, आप इन वाले key points को एक बार read कर लो, मेरी बात मानो, और इन key points को एक बार read कर लो, और फिर दोखो आपके यह filling में आपको असानी मिल जाएगी, ठीक है, हम फरवर से fill करेंगे फिर इसको, करो read एक बार, तो hopefully आपने रीड कर ले होंगे सारे के सारे points, अब आई इसको fill करते हैं, कह रहा है, hormones are found, sorry, hormones are formed by the glands or tissue that dash them into the dash, तो यहां पर आना चाहिए गया, secret, जो hormones को secret करेगा, कहां पर, secret them into the bloodstream, बहुत आपको बताए कि, जो hormones होते हैं, वो कहां पर secret होते हैं, bloodstream में secret किये जाते हैं, then, and are transported to their dash, तो कहां तक transport होंगे, वो hormones, target तक, so they will be transported to target, next, when a hormone arrived, as at its site of action, it bind to a specific molecule, group called S, तो जैसी वो hormone अपने target तक पहुचेगा, तो वो किस पर जाके bind करता है, तो वो bind करता है, receptors की उपर, तो answer आएगा, receptor, next, homeostasis of dash environment, तो homeostasis किसका maintain होना होगा, आपको बताए कि body का homeostasis is maintained होता, body के नदर जो cells है वो cells अपना homeostasis maintain करती है, what is homeostasis, कि भाई, पाने की concentration ठीक है के नहीं है, ions की concentration ठीक है के नहीं है, यह सारी चीचेज़े, तो किस का environment, आपको ओगे, cell का environment, टेक है, तो internal environment, internal environment, तो homeostasis of internal environment is maintained partially by nervous system and partially by endocrine system, यह बाद हम जानते हैं, next, the former is concerned with, dash changes, तो बनाने वाला कोण है, nervous system, तो nervous system जो है, वो किस बात से concern करेगा, fast action से, fast changes से, whereas those that are involved in endocrine system, तो वो चीज़ें जो endocrine system में involved होंगे, जैसे hormones, वो कैसे काम करेंगे, slow, तो वो slow होंगे, और precise होंगे, और continuously काम करते रहेंगे, next, chemically hormones fall into two groups, एक protein based होते हैं, और दूसरे, एक होते हैं, protein based, और दूसरे होते हैं, आपके lipid based, ठीक है, या steroid based आप कह सकते हो, तो पहली ग्रूप में कौन से hormones आते हैं, water-soluble hormones, जो पानी में solubles हैं, क्या उनके examples आप दे सकते हो, ये सर, हमने अभी लिखे हैं, ये क्या है, water-soluble hormones, कौन को से हो सकते हैं, biogenic, amines वाले, जिसमें adrenaline, noradrenaline, melatonin आजाएगा, और दूसरे कौन से होंगे, oxytocin, ये सारे hormones कौन से होंगे, आपके, अप्राइट, प्रोटीन वाले, तो example सा रहेंगे आपके, adrenaline, noradrenaline, या पर कौन सा दिया होगा है, adrenaline, इसके insulin, insulin, glucagon, glucagon क्या है, एक प्रोटीन होर्मोन है, next, later the group includes, बाखी वाले groups में क्या आजाएंगे, आपके, steroids, और steroids में example क्या होता है, estrogen, लिखाए इन पर, लिपिट, okay, sorry, या रेगा, steroids, या रेगा, steroids, टिक है, तो इसे के समने, इसको फिल कर लिया है, त्यान से भाई, देख लेना, एक बार, okay, so, I think, ये एक अच्छा सवाल था, प्रकॉज से, आपका थोड़ा सा माइंड होलेगा है, प्रकॉज अब्जेक्टे सवाल करके, तो यार हमारा, हम बदमाश हो गए है, कि हमारा फट से अंसर आजाता है, लेकिन जब आप ऐसे कोशिन करोगे तो आपका माइंड थोड़ा चलना स्टार्ट होता है, अगला सवाल, या इसका अंसर है, आंसर आप रीड कर सकते है, नेक्स सवाल कर रहा है, विच आप द फॉर्मों से होच है, तो यह तो सही है, हॉर्मोंस आर रेक्वाइड इंटरेस अमांट, यह भी सही है, हॉर्मोंस आर इंटरसलुलर, नहीं, हॉर्मोंस कैसे होता है, इंटरसलुलर होते हैं, इंटरसलुलर, यह एक सैल से दूसरी सैल पर अपना एक्शन परफॉर्म करते हैं, इस इस द इक्सट कॉन सी होती हैं तो प्रिदोसेस दा नॉन न्ट्रे municipalities के अमारी वोड़ी अंदर ॉस्ते मर्ण बर दे आर तो फाल्मोन इस तो प्रोडिफाइड आमाइनो आसेड कि यह प्रोडिफाइड है और कॉर आपका एपिनफरिक या फिर प्रोडिष्ट्रों प्रोस्टाइड या इस्टोजन थेगा आपका steroid hormones say कि यह तीनों ही steroid hormones हैं अग्ला सवाल तो यह कह रहा है कि कि invertebrate processes dash endocrine system with dash hormone whereas vertebrates include dash hormone that's this. तो खुद से ट्राइ किजिए, फिर करते हैं solve इसको, देखें, देखो, आपको यह पताना है कि invertebrates थोड़ी से lower है, हाना ज्यादा advance नहीं है और हम लोग vertebrates जादा advance है, हाना, तो क्या मैं यह कह सकता हूँ कि invertebrates जो की थोड़ी से low है, हमसे पहले आये थे, तो उन में जो endocrine system है, वो थोड़ा simple होगा, तो invertebrates में endocrine system कैसा होगा, simple, right, with dash hormone, कैसे hormones, बहुत कम hormones पाए जाएंगे उनके अंदर, कम मतलब मेरा number से मतलब है, हाना, amount से नहीं, number, तो 2-3 तरह के hormones होगे उसके अंदर, तो उनके पास simple और कम hormones होगे, हमारे पास कैसा है, complex है, हमारा endocrine system complex है, हमारे पास ज्यादा number of क्या है, hormones है, ज्यादा से मैं वापस बोल रहा हूँ, amount से नहीं कह रहा कि यह ज्यादा release होते है, ज्यादा hopefully आपने try किया होगा, पास करो वीडियो को नहीं किया तो, cyclic AMP, आपको पता है, कि target cell पे उन hormones को action करना है, और यह कौन है, peptide वाले है, peptide और पहले वाले amino acid, यह दोनों ही कैसे होते है, they both are basically fast acting, और यह दोनों अगर fast acting है, तो they will be cyclic AMP, लिखवाय हुए यार, देखो द्यान से सारी बात है notes में लिखी हुई है, fast acting कौन से होते हैं, biogenic amines और peptide hormones, और slow वाले कौन से होते हैं, steroid hormones और thyroid hormones, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि इस सीच को आप as it is याद कर लोगे न, तो बहुत easy है, starting के दो कैसे थे, बताओ, biogenic और peptide, यह दोनों कैसे हैं, fast acting है, यही दोनों कैसे हैं, starting वाल दोनों, यह दोनों lipid soluble हैं, water soluble हैं, तो दो category तो आपको ऐसी ही याद हो गई, last वाले जो दो हैं, यह कैसे हैं, यह आपके, steroids होते हैं, मतलब lipid soluble हैं, और इसके लाभा यह कैसे हैं, they are slow acting, तो अगर आपने चार्ट याद कर लिया तो आपको ऐ ऐसे category से आप से याद कर सकते हूं, ठीक है, आते हैं, दो-तिन सवाल और बचे हैं, उन्हें भी लगाते हैं, next, receptor for protein hormones are located, protein वाले के लिए receptors खाऊंगे, cell के अंदर या cell के membrane पे, तो protein है, मतलब first two category में आएंगे, मतलब cell के surface के ऊपर बाई जाएंगे, तो on the surface of cell, ठीक है, अगल according to the accepted concept of hormone action, if receptor molecules are removed from target, तो जहां से यह hormone बना था, और जिस organ के उपर यह काम करने वाला है, उसके उपर receptors होंगे, मानलो आपने वो receptor को यह हटा दिया, तो क्या होगा, target organ will continue to respond, क्या वो target organ respond करेगा, respond करेगा, या respond नहीं करेगा, या respond करेगा, पढ़ लो options, तो respond नहीं करेगा, तो response नहीं करेगा, तो आपने target में से receptor हता दिया है, अब receptor ही नहीं है, तो फिर hormone bind ही नहीं कर पाएगा, और hormone bind नहीं करेगा, तो कहां ही नहीं हो पाएगा, ठीक है, next, father of endocrinology, Thomas Edison, next, which of the following cell does not secrete the hormone कौन सा cell hormone secrete नहीं करता, आप इसका जवाब दीजे, मैं एक पर स्पेलिंग टिक कर लो, it's addition, अब क्या हो रहा है, चिक है, अच्छा, हम सवाल पे थे, बता हुई, क्या answer होगा, yes, which of the following cell does not secrete the hormone, कौन secrete नहीं करती, तो कफर सेल्स जो है, यह आपको पता है, कहां पर पढ़ा है आपने, लिवर इक अंदर, लिवर इक अंदर होती है, आपकी कफर सेल्स, विए इस फैगोषिके नेचर तो ही, कि होर्मोन secrete नहीं करेगी, बाकी लेडिक सेल्स आपको पता है, ट्रेस्टिस्टरन होर्मोन secrete करती है, लुटेंट सेल्स आपको पताई ये किसकी सेल्स हैं ? कॉर्पस लुट्यम की और कॉर्पस लुट्यम जोए ये एक temporary endocrine gland है जो कि प्रियस्ट्रोन होर्मन से करता है और follicular सेल्स जोए ये क्या से करिएगई आपके thyroid होर्मन से करिएगई तो first is the correct answer यह आंसर हो जाएगा इसका, ठीक है? Next, कह रहा है, name the secondary messenger given, तो कोई एक secondary message का example दो, तो ATP कोई secondary messenger है, नहीं, GTP, नहीं, ATP, AMP, नहीं, cyclic AMP, C AMP is the example, correct, ठीक है? Next, कह रहा है, which of the following is not involved in secondary messenger, कौन सा secondary messenger नहीं होता है, तो phospholipid नहीं होता, C AMP भी होता है, DAG भी होता है, यह है diacetyl glycogen, और IP3 भी होता है, ठीक है? तो हाँ पर एक DAG एड़ कर लेना, next, which of the following is not a secondary messenger hormone, कौन सा secondary messenger नहीं है, तो आपको ध्यान रखना है, कि C AMP भी होता है, C G AMP भी होता है, calcium भी होता है, एक secondary messenger, तो sodium नहीं होता बस, ठीक है, sodium नहीं होता, इसके लावा कह रहा है, hormone thyroxine, adrenaline, यह सारे काउंसे होते हैं, तो adrenaline, thyroxine, यह, these are amino, biogenic amino होते हैं, और triosine derivatives होते हैं, यह हमने पढ़ लिया है, क्या हो रहा है, परशान हो गया है, ठीक है, तो this is the correct answer, एक last सवाल है आपकी class का, which is not a steroid hormone, कौन सा एक steroid hormone नहीं है, aldosteron, या फिर androgen, thyroxine, या estrogen, तब वता है, aldosteron, right, बाकी androgen जो आपका steroid है, estrogen भी है, और thyroxine भी एक, आपका steroid, नहीं रुको, thyroxine नहीं है, thyroxine आपका कैसा है, amino derivative होते है, अच्छा, एक और बज़ गया, which one of the following pair of organs includes exocrine and endocrine gland respectively, तो कौन सा endocrine है, कौन सा exocrine है, तो इसका answer आप मुझे कमेंट करेंगे, कुछ सवाल तो आपके लिए भी देखे जाने चुए है इतनी smooth reading अच्छी बात नहीं है, तो इस सवाल है, आपके लिए आपका homework है, ये भी आपका homework है, ठीक है, तो ये पहला question मान लो, first का answer आप दोगे, और ये दूसरा है, second का आप answer दोगे, ठीक है, and should we complete this session, करते हैं, खतम हमारी आज की इस मुलाकात को, hopefully आपको आया होगा और हम मिलेंगे हमारी अगली मुलाकात में, तब तक के लिए पढ़ाई करते हैं, safe हैं, bye-bye, take care